देवघर से दरभंगा लौटे लोगों के चेहरों पर साफ दिखा त्रिकुट पर्वत हादसे का खौफ। देवघर के त्रिकुट पर्वत पर दुर्घटनाग्रस्त रोपवे में फंसे एक ही परिवार के चार सदस्य सुरक्षित घर दरभंगा लौटे। उनके चेहरे पर खौफ साफ था, हालांकि वे भोलेनाथ को जान बचाने का श्रेय दे रहे थे। कहा, हादसे में बचना मुश्किल था, लेकिन ईश्वर की कृपा से लौट आए। लहरियासराय थाना क्षेत्र के बलभद्रपुर निवासी रतन कुमार श्रीवास्तव, पत्नी सुधा रानी, पुत्र आशुतोष किशोर और पुत्री खुशबू रानी के साथ 9 अप्रैल को बाबा नगरी देवघर गए थे। जल अभिषेक के बाद बासुकीनाथ दर्शन करने गए। रविवार को त्रिकुट पर्वत गए, जहां रोपवे के दुर्घटनाग्रस्त होने पर सभी फंस गए। दो किलोमीटर की ऊंचाई पर फंसे 80 पर्यटकों में रतन समेत परिवार के चार सदस्य थे। चीख पुकार मची थी। गहराई देखने पर सांसें थम जाती थी, मगर हौसला से काम लिया। वायुसेना के हेलीकॉप्टर, भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस और राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के संयुक्त अभियान से राहत मिली। ढाई घंटे के रेस्क्यू अभियान परिवार के सभी सदस्यों को सुरक्षित बचा लिया गया। इसके बाद राहत की सांस ली। घटना में गंभीर चोटें भी आई, लेकिन जान बच गई। इसके लिए रेस्क्यू अभियान में शामिल जवानों एवं स्थानीय लोगों के प्रति आभार जताया। बताया कि वे लोग फर्स्ट टावर से पहले थे। आगे की दो ट्रॉली टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इससे झटका लगा लगा कि हमारी ट्रॉली काफ़ी नीचे जा रही है और पत्थर से टकराने वाली है, जिंदगी खत्म होने वाली है। लेकिन कुछ पल बाद ट्रॉली स्थिर हो गई। भोलेनाथ की कृपा से मौत के मुंह से बच गए। तो दोस्तों, यह थी हमारी अपडेट, जिसमें हमने आपको बताया है कि चार लोग किस तरह से सुरक्षित अपने घर तक वापस दरभंगा पहुंचे।